नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और नए video में। तो आज के इस video में हमारे पास है airpods pro 2 जो कि आता है टच कंट्रोल के साथ। यहाँ पे आपको display देखने के लिए मिल जाएगा, नॉइज रिजेक्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, डुअल डॉक के साथ आता है, A N C E N C का फीचर आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। और सेकंड जनरेशन का ये airpods है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे connect कर सकते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं इन सारे features को, क्या-क्या features आपको इसमें मिलती है। तो video को last Tak jarur देखिएगा और video pasand aaya तो video को like और channel को subscribe कर लीजिएगा। तो यहाँ पे छोटी सी इसकी unboxing करेंगे। सबसे पहले friends यहाँ पे बॉक्स को खोलेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ यूजर मैनुअल, कुछ यहाँ पे जो पेपर्स है आपको देखने के लिए मिल जाएंगे कुछ इस तरीके से। तो इसको रखते हैं साइड में। उसके बाद फाइनली हमारा airpods यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से शो होता है friends, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसको भी रखते हैं साइड में। उसके बाद friends यहाँ पे आपको मिल जाती है type C to type C cable. उसके बाद friends यहाँ पे आपको कुछ रबर्स मिल जाते हैं जो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको इसमें मिल जाती है। इसको रख देते हैं साइड में। फाइनली ये है हमारा earbuds. तो चलिए इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद friends कुछ इस तरीके से आपका जो earbuds है वो शो हो जाएगा। पीछे आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाएगा जिससे आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। हालांकि आप जैसे ही बॉक्स को ओपन कीजिएगा ये ऑन हो जाएगा। कुछ इस तरीके से स्क्रीन पे लाइट आ जाएगी। ये जो स्क्रीन है टच से कंट्रोल होता है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है friends. और बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाती है टाइप सी की चार्जिंग पॉइंट, तो यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं और कुछ ज्यादा इसमें देखने के लिए आपको नहीं मिलता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से जब आप इसको ऑन कीजिएगा तो ये ऑन हो जाएगा और यहाँ से स्क्रॉल कीजिएगा तो ये display का जो लॉक है वो हट जाएगा। उसके बाद friends इसका ब्लूटूथ अपने आप यहाँ से ऑन हो जाता है। जैसे आप इसको ऑन कीजिएगा तो ब्लूटूथ ऑन हो जाएगा। उसके बाद बड्स की बात करें friends तो देखिए कुछ इस तरीके से जो है इसके बड्स यहाँ पे शो करते हैं। यहाँ पे आपको माइक देखने के लिए मिल जाएगा जो कि दोनों में ही है, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये शो होता है, बहुत ही हल्का है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी कान में लगाने पर भी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से शो हो जाते हैं, आप देख सकते हैं। बहुत ही ईजी है आपको connect करना और यूज करना। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है friends. तो आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है। सबसे पहले मैं अपना फ़ोन ले लेता हूँ। connect करने के लिए आप ब्लूटूथ से इसको आसानी से connect कर सकते हैं, आपको कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो एक बार फ़ोन को हमने खोल लिया है। स्क्रीन पे आप यहाँ पे जैसे ही कुछ इस तरीके से कीजिएगा तो लाइट आ जाएगी और ये ऑन हो जाएगा, ठीक है friends. बैटरी यहाँ पे देखिए 75%, 74% है। तो अगर आप रेगुलरली इसको यूज़ करते हैं तो दो दिन आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको चला सकते हैं। बाकी आपके ऊपर है कि आप कितना इसको यूज़ कर सकते हैं, बैटरी बैकअप आपको ये कैसा देता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको इसको connect करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे connect करना है। सबसे पहले अपना जो ब्लूटूथ है उसको आप ऑन कर लीजिएगा। जैसे ही ब्लूटूथ को ऑन कीजिएगा तो यहाँ पे अवेलेबल डिवाइस में ये शो हो जाएगा। जब इसका ढक्कन यहाँ पे खुला रहेगा तभी ये शो होगा, जब आप बंद रहेगा तो ये शो नहीं होगा। तो आपको अवेलेबल डिवाइस में सबसे पहले इसको खोल के earbuds को निकालिएगा तभी यहाँ पे शो हो जाएगा। ये यहाँ पे देखिए ए नाइन प्रो यहाँ पे शो हो गया है। तो सिंपली इस पे टैप करके आपको पेयर कर लेना है।
उसके बाद जो इसके features हैं, आप ऑडियो को यहाँ पे ले सकते हैं, सारे features यूज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पेयर्स का जो ऑप्शन है आ गया है, तो पेयर पे क्लिक करेंगे कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बोल रहा है अलाउ एक्सेस टू मैसेज, तो मैसेज को देखना चाहते हैं स्क्रीन पे तो यहाँ पे इसको अलाउ कर दीजिएगा, तो मैसेज भी आएगा कोई आपके फोन पे तो स्क्रीन पे यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करके भी देख सकते हैं कि कॉल का, ऑडियो का, इनपुट डिवाइस का और टेक्स्ट मैसेज का जो फीचर है आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि सारे ऑन है। इसमें से आप किसी को ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो कुछ इस तरीके से आपको कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप आसानी से कॉलिंग फीचर को यूज कर सकते हैं, ऑडियो को सुन सकते हैं। बाकी जो इंपॉर्टेंट फीचर है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। पीछे से एक बार क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे लाइट आ जाएगी, या फिर डबल यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तब भी लाइट आ जाएगी, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले लैंग्वेज सेटिंग मिल जाती है। अगर आपका यहाँ पे चाइनीज में शो करता है तो यहाँ पे फोर डिजिट का जो शो कर रहेगा ना, यहाँ पे उसी पे आपको इधर क्लिक करना है, तो यहाँ पे लैंग्वेज आपका चेंज हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखिए लॉक स्क्रीन का जो वॉलपेपर है आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जो लॉक स्क्रीन पे शो करता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको earbuds को फाइंड करना है तो यहाँ पे आप ढूंढ सकते हैं, और आपका earbuds कहीं रख दिया गया है तो यहाँ पे आपको ढूंढने का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो आप ढूंढना चाहते हैं ना। तो यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको छोटा सा साउंड आ जाएगा। यहाँ पे देखिए स्टार्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से साउंड आ जाएगा, आप इसको ढूंढ सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स डेट टाइम आप सेट कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, टाइमिंग को आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स आपको लाइक या फिर स्क्रॉल करने का फीचर मिल जाता है। तो अगर आप स्टेटस देख रहे हैं या फिर रील्स देख रहे हैं तो आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ से आप स्क्रॉल कर सकते हैं रील्स को और लाइक भी कर सकते हैं आप। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए मैंने यहाँ खोल लिया है, कुछ इस तरीके से शो हो रहा है। यहीं से मैं भगा भी सकता हूँ, यहाँ पे क्लिक करूंगा और देखिए स्क्रॉल हो गया यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप इसको लाइक करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लाइक पे क्लिक कीजिएगा तो लाइक भी हो जाएगा, यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये फीचर आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट मिल जाता है कि आप स्क्रॉल कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है। कुछ इस तरीके से आप रील्स को स्क्रॉल कर सकते हैं, शॉर्ट्स को स्क्रॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये शो हो जाते हैं, ये फीचर आपको इसमें मिल जाता है शॉर्ट्स को और रील्स को स्क्रॉल करने का, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगली सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमको मिल जाती है कैमरे की सेटिंग। तो यहाँ पे आप अपने फोन के कैमरे को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए मैंने अपना कैमरा यहाँ पे खोल लिया है और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही फोटो यहाँ पे देखिए कैप्चर हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने airpod से फोन में फोटो खींच सकते हैं बिना क्लिक किए। आपका फोन कहीं भी हो जब कनेक्ट रहेगा तो आप यहाँ से फोटो खींच सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये इंपॉर्टेंट फीचर आपको इसमें मिल जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद अगले फीचर की बात करें तो यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट का फीचर भी मिल जाता है। तो यहाँ पे स्क्रीन की जो लाइट है बढ़ जाती है, यहाँ पे ओपन पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से, तो थोड़ा सा आपको ये हेल्प कर सकता है अगर आप बिल्कुल भी अंधेरे में है तो आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद फ्रेंड्स अगली सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से आप आसानी से म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पे म्यूजिक को खोल लिया है। यहाँ से हम प्ले कर सकते हैं म्यूजिक को। यहाँ से देखिए म्यूजिक जो है वो प्ले हो गई है, यहाँ पे टाइमिंग चलने लग गई है। अगर आप भगाना चाहते हैं तो यहाँ से गाने को भगा सकते हैं, स्क्रॉल कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको ये फीचर इसमें मिल जाता है, जो गाने को प्ले करने का या फिर रोकने का आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये फीचर आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद अगली फीचर की बात करें तो साउंड को भी आप यहाँ से घटा बढ़ा सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे साउंड आपका घटता बढ़ता हुआ दिख रहा है, तो ये फीचर आपको इसमें मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको नॉइज रिडक्शन का फीचर मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको ये सारे एएनसी का ईएनसी का जो फीचर है आपको मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि एएनसी ईएनसी होता क्या है। तो एएनसी का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक नॉइज कैंसलेशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि सारे ऑडियो आपको यहाँ पे क्लियर सुनाई देगी। आप कितने भी भीड़ भाड़ में हो, लोग बहुत हल्ला कर रहे हैं, गाड़ी का हॉर्न, एएनसी का जो फीचर है सबको रोक देता है। आपको बिल्कुल ही शांत यहाँ पे आपको आवाज देखने के लिए मिलेगा, गाने का भी और या फिर बात करेंगे भी तो। लेकिन ईएनसी में क्या होता है कि इन्वायरमेंटल नॉइज कैंसलेशन होता है ईएनसी। तो यहाँ पे आपको चिड़िया का आवाज या फिर दूर कहीं हॉर्न सुनाई दे रहा है तो ये थोड़ा मोड़ा रोकता है। एएनसी का फीचर जबरदस्त है। तो देखते हैं कैसे काम करता है, आपको कान में लगाने के बाद ही पता चलेगा। यहाँ पे मैं बताऊं तो थोड़ा सा काम तो करता है, पूरी तरीके से ये काम नहीं करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आप यहाँ से इसको कंट्रोल कर सकते हैं एएनसी ईएनसी को, कुछ इस तरीके से ये फीचर आपको इसमें मिल जाता है। अगले फीचर की बात करूं तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जो गाने सुन रहे हैं उसका जो बेस है आप यहाँ पे नॉर्मल करना चाहते हैं, रॉक करना चाहते हैं, पॉप करना चाहते हैं, किस डिजाइन में सुनना चाहते हैं, क्लासिक सुनना चाहते हैं, जैज सुनना चाहते हैं, तो कुछ इस तरीके से ये शो हो जाता है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये फीचर आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको टाइम सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से टाइम को आप घटा बढ़ा सकते हैं और सेट कर सकते हैं कि कितने देर में आपका जो earbuds है ऑफ हो जाएगा या फिर गाना रुक जाएगा। ये किस मैटर में काम करता है मैंने अभी इसको चेक भी नहीं किया है। तो यहाँ पे टाइम सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। आप कैसे काम करता है मैं बता दूंगा कभी आपको अगले video में या फिर शॉर्ट video में, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये फीचर आपको मिल जाता है। मुझे लगता है ये टाइमिंग इसलिए है कि आपका earbuds ऑफ हो जाए अपने आप, ठीक है। तो ये आपको इसमें मिल जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स अगली सेटिंग की बात करूँ तो यहाँ पे लाइट लेवल को आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं, ब्राइटनेस को, ठीक है। तो ये फीचर आपको इसमें मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेटिंग फिर से आ गई है। तो सारे features मैंने आपको इसके बता दिए हैं। एक और इंपॉर्टेंट फीचर फ्रेंड्स, ये जो वर्ड्स है ना, इसमें आपको टच पैनल यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, जिससे आप यहाँ पे म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं, साउंड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो टच है ना, ये काम करता है, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगी, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से आप एएनसी को ऑन ऑफ कर सकते हैं, म्यूजिक को, साउंड को घटा बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे म्यूजिक को भी आप रोक सकते हैं, ठीक है। ये जो टच पैनल है ना, ये दोनों में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ से आप म्यूजिक को रोक सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, मैं यहाँ पे एक बार टैप करूंगा और म्यूजिक यहाँ पे रुक जाएगी हमारी।
कुछ इस तरीके से म्यूजिक को आप यहाँ पे रोक सकते हैं, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे देखिए कभी-कभी ये काम नहीं कर रहा है, हालांकि ये जो टच पैनल है यहाँ पे आपको दिया गया।
तो देखिए।
यहाँ पे हमने टच किया और म्यूजिक रुक गई। एक बार और यहाँ पे हम टच करेंगे और म्यूजिक यहाँ पे चलने लग जाएगी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे एएनसी को ऑफ ऑन कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है, ठीक है। साउंड को भी आप यहाँ से घटा बढ़ा सकते हैं। एक बार देखिए मैंने यहाँ पे यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे जो सॉन्ग है वो प्ले होने लग गया है। तो ये हल्का कभी-कभी काम कर रहा है, कभी-कभी नहीं कर रहा है, लेकिन ये काम करता है, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से साउंड को आप घटा बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो साउंड है वो ऊपर जा रहा है, यहाँ पे नीचे कीजिएगा तो नीचे आएगा। यहाँ पे आपको टच पैनल भी इसमें मिल जाता है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो अच्छा earbuds है, आपको हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ में अवेलेबल है, आप आसानी से इसको खरीद सकते हैं। आपको ये earbuds कैसा लगा, video पसंद आई कि नहीं आई, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।